हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलाइकelectronics। और दोस्तों, मेरे चैनल पे काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि पीवीटी 501 और पीवीटी 701 का जो Driver Board होता है उसके बारे में बताइए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास स्ट्रेंजर पीवीटी 501 का ये Driver Board है, जो कि मैंने मार्केट से मैंने इसको परचेस किया है। और इसी का जो 701 मॉडल आता है उसमें आपको कुछ इस प्रकार का ये भाग दिखेगा, इस साइड वाला ये जो ऑडियो लेवल का ये जो सर्किट होता है वहाँ पे आपको नहीं दिखेगा। तो आइए थोड़ा इसके कनेक्शन के बारे में समझते हैं कि कहाँ पे कौन सा कनेक्शन यहाँ पे लगेगा। तो इसके बैक साइड में अगर हम देखें तो यहाँ पे आप देखेंगे कि कुछ प्रिंट बने हुए हैं, तीन प्रिंट यहाँ पे है एक साथ, फिर दो प्रिंट है, फिर और फिर यहाँ पे तीन प्रिंट है। तो हालाँकि यहाँ पे किसी भी प्रकार का मेंशन नहीं किया गया है, सिर्फ प्रिंट दे दिया गया है। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ कि अगर बोर्ड को हम इस साइड से पकड़ते हैं तो ये जो नीचे वाला पॉइंट हमारा आता है फर्स्ट वाला, ये प्लस पावर सप्लाई का आ जाएगा, जो कि प्योर डीसी हम देंगे ट्रांसफार्मर से ब्रिज रेक्टिफायर बना के। और ये बेस प्लस होगा, जैसा कि आप लोग जानते हैं यहाँ पे ट्रांजिस्टर होता है, उसमें बेस भी होता है, कलेक्टर होता है और ईमीटर होता है, ठीक है। तो यहाँ तो हम पावर सप्लाई देंगे तो ये तो ट्रांजिस्टर के सेंटर वाले पिन पे चला जाएगा और उसके बाद ये बेस पे चला जाएगा और ये ईमीटर पे जाएगा। और ये दोनों जो पॉइंट आ रहा है ये फीडबैक का है, जो कि स्पीकर के आउटपुट वाले भी ये कनेक्ट हो जाएगा। तो ये तो हमारा प्लस वाला सेक्शन था। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे जो तीन पॉइंट आप देख रहे हैं, ऊपर वाला माइनस सप्लाई हो जाता है, उसके जस्ट नीचे जो आप ये वाला पॉइंट देख रहे हैं ये माइनस का बेस हो जाएगा और ये माइनस का ईमीटर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है ट्रांजिस्टर का कनेक्शन होगा। तो जहाँ पे ये बोर्ड यूज होता है तो उसमें सैंतीस तिहत्तर या तीस पचपन या बावन सौ ही होता है। उसमें आपको जो है जैसे टू ए सी बावन सौ और उन्नीस सौ तैंतालीस उस प्रकार से नहीं होता है। लेकिन मैं आपको बता दूँगा कि अगर दोनों टाइप से यूज करना चाहते हैं तो किस प्रकार से यूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कुछ कुछ प्रिंट दिए गए हैं लेकिन नाम नहीं दिया गया है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि कहाँ पे क्या कनेक्शन होगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इस बॉक्स के अंदर तीन होल बने हुए हैं। तो इस साइड से अगर हम देखें तो होल के बीच वाला जो आप पॉइंट देखेंगे तो बीच वाला पॉइंट आपको जो है चारों साइड गया है, यहाँ पे ये चारों साइड गया हुआ है, तो ये आप समझ लीजिए ग्राउंड है, ठीक है, ये हमारा ग्राउंड है। उसके बाद ये वाला जो पॉइंट है एक कैपेसिटर के थ्रू जो है इस ट्रांजिस्टर में गया हुआ है, तो यहाँ पे ऑडियो इनपुट हो जाएगा और यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर के थ्रू जो है वोल्टेज को कम करके यहाँ पे आपको बीटी बोर्ड के लिए दिया गया है। 18 वोल्ट हो सकता है या 24 वोल्ट भी हो सकता है, उसको अभी मैंने टेस्ट नहीं किया है। जो आहूजा टाइप के जो बोर्ड आते हैं उसमें अठहत्तर अठारह लगा होता है, जिससे हमें ये पता चलता है कि वहाँ पे 18 वोल्ट आता है। लेकिन यहाँ पे ट्रांजिस्टर को जो है डायोड लगा के वोल्टेज को ड्रॉप करके जो है यहाँ पे देखिए जीनर डायोड यहाँ पे लगाया है 24 वोल्ट का, तो आप समझ जाइए कि यहाँ पे लगभग 24 वोल्ट आने वाला है। ठीक है, तो बीटी बोर्ड में चला जाएगा। और ये जो दो पॉइंट आप देखेंगे यहाँ पे, ये वाला ये पॉइंट है, तो यहाँ पे हमारा पावर एलईडी हो जाएगा। जैसे हम इस बोर्ड में सप्लाई देंगे तो रेड एलईडी जो होता है पावर का, मेन पावर का, यहाँ से ग्लो हो जाएगा। देखिए यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जो है प्लस वाले प्रिंट में यहाँ से लगाया गया है और ये वाला ग्राउंड में दिया गया है। उसके बाद आप देखेंगे कि जो हीटसिंक होता है उस पर एक थर्मोस्टेट लगा होता है, जैसे वो ज़्यादा हीट होता है तो बाइसिंग वोल्ट हमारा कम होने लगता है और वो बंद हो जाता है। उसी के लिए यहाँ पे दिया गया है। आप ये वाला जो सेक्शन देखेंगे, ये जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, एक छोटा सा सर्किट बना हुआ है थर्मोस्टेट के लिए, तो ग्राउंड यहाँ पे आ जाएगा और प्लस यहाँ पे लग जाएगा। तो जैसे ही ज़्यादा हीट होने लगेगा हीट सिंक, तो ये ऑटोमेटिक जो है बाइसिंग वोल्ट को कम करते हुए आपका एम्पलीफायर को बंद कर देगा। और ऑडियो इनपुट के लिए जो है यहाँ पे ऑलरेडी प्रिंट के थ्रू यहाँ पे दे दिया गया है। किसी किसी में अलग से जो है सिग्नल देना होता है, यहाँ पे एक सिग्नल का पॉइंट बना होता है और यहाँ पे एक पॉइंट बना होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एक जीनर के थ्रू जो है इसमें सिग्नल दे दिया गया है, तो आपको इसमें सिग्नल कनेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे दो प्रीसेट लगा हुआ है, तो इस ऑडियो लेवल को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे दिया गया है और बाकी यहाँ पे बाइसिंग बोल्ट को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे मैंने इसके थोड़ा बेसिक डिटेल्स के बारे में मैंने आपको बता दिया है। किसी और वीडियो में इसको हम टेस्ट करेंगे ट्रांजिस्टर के साथ कनेक्शन करके कि इसको हम किस प्रकार से यूज कर सकते हैं। इसमें आप जो है बावन सौ दोनों चैनल पे यूज कर सकते हो या सैंतीस तिहत्तर और बावन सौ और उन्नीस सौ तैंतालीस वो भी यूज कर सकते हो, लेकिन इसमें कुछ मॉडिफाई करना होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।